साथ क्यों, बच्चों के स्वाभाविक विकास के लिए मनोरण्जन के साथ साथ उनके सिखने और उनकी क्रेटिविटी को भी स्पेस मिलना चाहिए. साइन्स सिटी एक ऐसा प्रोजेक्ट है, जो रिक्रियेशन और क्रेटिविटी को आपस में जोडता है. इसमें ऐसी रिक्रियेशन एक्टिविटी हैं, जो बच्चों में क्रेटिविटी को बढ़ावा देती हैं. इसमें खेल कुद है, मोज मस्ती है और इसके साथ साथ ये बच्चों को कुछ नया सिखाने का प्रेटफॉर्म भी है. हमने देखा हैं, बच्चे अक्सर माबाप से रोबोर्स और जानवरों के बड़े खिलोनों की डिमान करते हैं. कुछ बच्चे कहते हैं, गर में डाइनासोर ले आओ, कोई शेर पालने की जीद करने लगता है, अब माता पिता ये सब कहां से लाएंगे, बच्चों को ये विकल्प मिलता है साइन्स सिटी में. जो ये नया नेचर पार्क बना है, ये विशेश रुप से मेरे नंडे साथ्यों को भहत पसंद आने वाला है, इतना ही नहीं, साइन्स सिटी में बनी एक्वेटिक्स गैलरी, वो तो और भी आनदित करने वाली हैं, ये देश के ही नहीं, बलकि एशिया के टॉप एक्वेरि जेम में से एक है, एक ही जगह पर दुनिया भर की समुद्रिक जैव विवित्ता के दर्शन अपने आप में अद्भूत अनुभव देने वाले हैं, वहीं रोबोटिक्स गैलरी में, रोबोट के साथ बात्चित का आकर्षन का केंद्र तो ही है ही, साथ ही ये रोबोटिक्स के खेत्र में काम करने के लिए हमारे युवाओं को प्रेरिद भी करेगा, बाल मन में जिग्यासा जगाएगा, मेडिसिन, खेती, स्पेस, डिफेंस, ऐसे अनेक खेत्रों में रोबोट्स कैसे काम आ सकते हैं, इसका अनुभव यहां हमारी वारस साथी ले पाएंगे, और हा रोबो कैफे में रोबोटिक शेप का बनाया, और रोबोट वेटर्स का परोसा खाना खाने का आनन, शाहिद ही वहाँ जाया हुआ कोई व्यक्ति, वहाँ गये भी न रहेगा। लोगों को यकीन ही नहीं हो रहा है कि यह तस्वीर भारत की हैं, गुजरात की हैं। तो इसकी सार्थकता और भव्यता और बढ़ेगी। प्रुम्ट अजब याग्ट खाने की हम दोग्यता और भारत की हैं, गुजरात की हैं। झाल झाल खाने की हैं।